दोस्तों, ये है Kotak 811 सेविंग अकाउंट का वेलकम किट. केवाईसी होने के बाद सात से दस दिन के अंदर अंदर आपके घर के एड्रेस के ऊपर बैंक द्वारा भेज दिया जाता है। दोस्तों, इसमें आपको एक डेबिट कार्ड मिलता है और एक चेकबुक की सुविधा आपको मिल जाती है। बताना चाहूँगा, ये अकाउंट मैंने 2018 में ओपन किया था, जब ये नया नया अकाउंट लॉन्च हुआ था, तब से लेकर आज तक मैं इस अकाउंट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इस अकाउंट में मुझे क्या क्या फ़ीस और हिडन चार्जेस लगाए गए हैं बैंक के द्वारा क्या क्या बेनिफिट मिला है, आज मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से, तो आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देखना है। इस वीडियो में इस अकाउंट का पूरा रिव्यू किया जाएगा। Kotak eight one one saving account क्या वाकई में zero balance सेविंग अकाउंट है या फिर आपको कोई बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है, तो इस टॉपिक के ऊपर भी बात करेंगे और फीस और हिडन चार्जेस के बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी और अकाउंट में आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा और अकाउंट खोलने का क्या प्रोसेस है, ऑनलाइन कैसे आवेदन करना है, इसके ऊपर भी आपको विस्तृत जानकारी दी जाने वाली है। क्या Kotak eight one one saving account आपके लिए फ़ायदेमंद होगा या नहीं, तो आइए इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ हम बताते हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक आप बने रहिएगा। लास्ट में इस अकाउंट के बारे में मेरा पर्सनल ओपिनियन, आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं kotak mahindra bank के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। kotak mahindra bank जो है एक प्राइवेट सेक्टर का बड़ा बेहतरीन बैंक है। सर्विसेज की बात करें तो बड़ी अच्छी सर्विसेज यहां पर बैंक के ब्रांचेस में आपको देखने को मिल जाएगी। Kotak eight one one saving account जब आप ओपन करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कितना इनका प्रोसेस फास्ट है। अकाउंट तो तुरंत आपका ओपन हो जाता है। केवाईसी का भी प्रोसेस बहुत अच्छा है, आप वीडियो कॉल की मदद से केवाईसी भी कर सकते हैं। अगर आप अपने घर के लोकेशन के ऊपर बैंक अधिकारी को बुलाकर केवाईसी करवाना चाहते हैं तो ये फैसिलिटी भी आपको जो है इस अकाउंट में मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों, मैं चार सालों से इस अकाउंट का इस्तेमाल कर रहा हूं। मुझे आज तक यहाँ पर कभी भी असुविधा नहीं हुई, कभी भी नेटवर्क का इशू देखने को नहीं मिला। जब भी मैं ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से ट्रांसफ़र करता था तो मेरे पैसे इमीडिएटली ट्रांसफ़र हो जाते थे। अब भी हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। मतलब मोबाइल बैंकिंग इनकी बहुत ज़्यादा आसान है, इंटरनेट बैंकिंग भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है और यहाँ पर आपको चार्जेस बहुत ही कम लगाए जाते हैं। सबसे पहले मैं एक पॉइंट क्लियर कर देता हूँ, Kotak eight one one saving account बिल्कुल zero balance सेविंग अकाउंट है। यहाँ पर मेंटेनेंस चार्जेस बिल्कुल जीरो है, मतलब बैलेंस के लिए आपको कभी भी परेशान नहीं किया जाएगा। देखिए, अगर आपको अपना सेविंग अकाउंट अच्छे तरीके से रन करना है तो थोड़े बहुत पैसे तो आपको डालने ही होंगे, तो तभी आपका अकाउंट अच्छे से ऑपरेट हो पाएगा। तो यहाँ पर अगर आप नॉर्मल बैलेंस मेंटेन करके नहीं भी चलते हैं कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप बीस पच्चीस हज़ार डाल भी देते हैं, कभी निकाल भी लेते हैं, तो कभी दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी। यहाँ पर स्पेशली आपको बैलेंस के लिए प्रताड़ित नहीं किया जाएगा जैसे दूसरे बैंक करते हैं। मिनिमम एवरेज बैलेंस के ऊपर आपको जो है चार्जेस लगा देते हैं। यहाँ पर ऐसा इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक फार्मूला बता देता हूं। अगर आप Kotak eight one one saving account खोल लेते हैं, अगर आपको चार्जेस से बचना है तो आपको क्या करना होगा, अपना अकाउंट एक्टिव रखना होगा। आपको टाइम सर पेमेंट डाल देनी है, टाइम सर निकाल लेनी है। मतलब अगर आप अपने अकाउंट को ऑपरेटिव रखेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी एडिशनल चार्जेस नहीं लगाए जाते हैं। अगर आपका अकाउंट अच्छे से रनिंग करेगा तो कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी।
अब आपको 811 सेविंग अकाउंट के फीचर्स के बारे में बता देते हैं, बेनिफिट के बारे में बता देते हैं। देखिए, अगर आप Kotak 811 saving account open करते हैं तो डिजिटल आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद तुरंत आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है, जिससे आप ऑनलाइन खरीदारी कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करने में उस कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा सेविंग अकाउंट में पैसे रखेंगे तो चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट भी आपको मिलता है। देखिए, मैं अपने Kotak eight one one saving account में बैलेंस मेंटेन करके चलता ही रहता हूँ, मतलब पैसे डालता ही रहता हूँ, तो मुझे जो है यहाँ पर इंटरेस्ट रेट अच्छा खासा इस बैंक के द्वारा दे दिया जाता है। इसके अलावा आपको अकाउंट खोलने के बाद तुरंत life time free credit card का ऑप्शन मिलता है। आप अकाउंट खोलने के बाद एफडी बेसिस के ऊपर तुरंत hand to hand credit card भी ले सकते हैं। बैंक जो है आपको क्रेडिट कार्ड इंस्टेंट जारी करने का भी ऑप्शन दे देता है। बाकी अगर मेंटेनेंस फ़ीस की बात करें तो आपको बैलेंस से संबंधित कोई भी मेंटेनेंस फ़ीस नहीं देनी होती है। ये अकाउंट आपको कभी भी एडिशनल चार्जेस नहीं लगाएगा, मतलब बैंक आपको कभी भी कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं डालेगा। तो ये अकाउंट खोलना बहुत ही ज़्यादा आसान है। ऑनलाइन आप पाँच मिनट के अंदर अंदर आधार पैन कार्ड की डिटेल डालकर इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। आपको मोबाइल बैंकिंग भी मिलेगी, आप इंटरनेट बैंकिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनकी मोबाइल बैंकिंग इतनी ज़्यादा आसान है ना कि अगर आप मोबाइल बैंकिंग के बारे में ज़्यादा कुछ भी नहीं जानते होंगे तो आप भी बड़ी आसानी से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप यू पी I भी क्रिएट कर सकते हैं, तो उसके माध्यम से भी आप पैसों का आदान प्रदान बड़ी आसान तरीके से कर सकते हैं। तो ये बैंक जो है आपको काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ दे देता है। देखिए, बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि Kotak eight one one saving account में पासबुक नहीं मिलती है। तो दोस्तों, अगर आप ब्रांच जाकर स्पेशल पासबुक के लिए रिक्वेस्ट करेंगे तो बैंक जो है आपको तुरंत पासबुक प्रिंट करके देता है। मैंने ली नहीं है, मुझे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं ज़्यादातर इस अकाउंट का इस्तेमाल डिजिटल मोड में करता हूँ। मतलब मुझे ऑनलाइन ट्रांसफ़र करने के लिए इस अकाउंट को मैंने रखा है। ज़्यादातर मैं लेन देन ऑनलाइन ही करता हूँ, क्योंकि बैलेंस वगैरह मैं वहाँ पर स्टेटमेंट वगैरह वहाँ पर बड़ी आसानी से डाउनलोड कर लेता हूँ। दोस्तों, एक मैं बड़ा फ़ायदा बता देता हूँ Kotak eight one one saving account का। इसमें जो है आपका के का प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा आसान है। काफ़ी सारे बैंकों के अकाउंट आजकल ऑनलाइन ओपन होते हैं, पर वहाँ पर के को लेकर काफ़ी सारे झंझट होते हैं, जिसमें आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं चलता है, आपको ब्रांच ही जाना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, Kotak eight one one saving account जब आप ओपन करेंगे ना तो आपको बैंक जाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप वीडियो के कर सकते हैं तो आप के के माध्यम से इंस्टेंट यहाँ पर अकाउंट की के कर सकते हैं। आप दोस्तों फीस और चार्जेस के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से R T S, I M P S या फिर एन ई एफ टी करते हैं तो उस केस में आपको दो रुपये से लेकर चालीस रुपये तक मैक्सिमम यहाँ पर चार्जेस रखे गए हैं। दोस्तों इस अकाउंट में कैश विड्रॉल चार्जेस होते हैं। अगर आप दस हज़ार रुपये से ज़्यादा की अमाउंट डिपॉजिट या विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पर चार साढ़े चार रुपये पर थाउजेंड के हिसाब से आपको चार्जेस लगाए जाते हैं। तो आपको ज़्यादा कैश विड्रॉल नहीं करना है, ना तो आपको डिपॉजिट करना है। अगर आप ऑनलाइन पैसों का आदान प्रदान करते रहेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप कैश डिपॉजिट या विड्रॉल करेंगे तो उस केस में साढ़े चार रुपये पर थाउजेंड के हिसाब से आपको चार्जेस देने होंगे।
अगर मैं डेबिट कार्ड चार्जेस की बात करूं तो यहाँ पर वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला डेबिट कार्ड भी आप ले सकते हैं। सालाना जो है इसका चार्जेस वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ रखा गया है। अगर एटीएम की लिमिट आप एक्सीड कर लेते हैं, अगर आप फाइव ट्रांजैक्शन से ज़्यादा ट्रांजैक्शन कर लेते हैं तो उस केस में ट्वेंटी वन रुपीज़ जो है आपको चार्जेस देने होंगे। अगर आप कोई भी विड्रॉल करेंगे पाँच ट्रांजैक्शन होने के बाद तो ट्वेंटी वन रुपीज़ जो है आपके सेविंग अकाउंट से काट लिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको पाँच लीफ वाली चेकबुक फ्री ऑफ कॉस्ट में आती है। उसके बाद आप जो भी चेकबुक ऑर्डर करेंगे तो थ्री रुपी पर चेक के हिसाब से आपको चार्जेस देना होगा। मतलब तीन रुपये का चेक एक आपको कॉस्ट करेगा। जितनी भी आप चेकबुक पन्नों वाली चेकबुक लेना चाहते हैं तो तीन रुपये के हिसाब से यहाँ पर चार्जेस आपको लगाया जाता है। अगर ईमेल के ऊपर स्टेटमेंट चार्जेस की बात करें तो बिल्कुल नील है। अगर आप फिजिकल स्टेटमेंट लेंगे तो सौ रुपये आपको वहाँ पर देना पड़ सकता है। तो ज़्यादातर आप फिजिकल स्टेटमेंट को अवॉइड करिए, डिजिटल आप चलिए तो यहाँ पर आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना होता है। इसके अलावा एसएमएस चार्ज रह गया है। अगर आप एसएमएस चार्ज की बात करते हैं, कॉस्ट पर एसएमएस की बात करते हैं तो पॉइंट फाइव जीरो यहाँ पर पर एसएमएस के हिसाब से आपको क्वार्टरली चार्ज किया जाएगा। वीकली भी चार्ज कर लेते हैं, कई बार क्वार्टरली भी आपको चार्ज कर लिया जाएगा। अब वीडियो के लास्ट में हम इस टॉपिक के बारे में बात करते हैं कि क्या आपको Kotak eight one one saving account खोलना चाहिए या नहीं, क्या ये अकाउंट आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। तो मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, Kotak eight one one saving account एक बढ़िया डिजिटल सेविंग अकाउंट है। अगर आप इसका इस्तेमाल डिजिटली मोड में ही करेंगे तो आपको बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं। देखिए, इंटरेस्ट रेट बड़ा अच्छा है। अगर आप इस अकाउंट में काफ़ी अच्छा सारा बैलेंस मेंटेन करते हैं तो आपको जो है काफ़ी सारे ऑफर जो है बैंक के द्वारा दे दिए जाते हैं। Life time free credit card भी आपको मिलता है और इसका इंटरेस्ट रेट चार परसेंट है। तो आपको कुल मिलाकर काफ़ी सारे फ़ायदे अकाउंट खोलने के बाद हो जाएंगे। चार सालों से मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, मुझे कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं आई है। तो दोस्तों, ओपिनियन के तौर पर मैं यही कहना चाहूँगा, बढ़िया बैंक है, मेरी तरफ से ओके रिपोर्ट है। आप इस अकाउंट को ओपन जरूर करिएगा। आज के समय में इस बैंक के साथ आपका अकाउंट जरूर होना चाहिए। सबसे अच्छी बात, ये zero balance saving account है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका कन्फ्यूजन भी दूर हुआ होगा और आप ये अच्छे तरीके से भी समझ पाए होंगे कि क्या आपको Kotak eight one one saving account खोलना चाहिए नहीं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी तरह के अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.